नमस्कार, आप देख रहे हैं TRAINS AND TRAVEL। Bhojipura junction पर ये जो रेक यहाँ पर नया दिख रहा है आपको, जो ट्विन लोकोस लेकर के आए हैं। अभी पूर्व में हमने इसे आपको दिखाया था, जब अभी हमने भोजीपुरा फुट ओवर ब्रिज का जो वीडियो अभी हमने डाला है चैनल पर, उसमें मैं इस रेक को डेमो रेक बता गया आपको। हालांकि डिस्क्रिप्शन में वहाँ मैंने मेमू रेक है वो लिख दिया है, लेकिन ये वीडियो छोटा सा एक पार्ट अलग से फिर से मैं आपके लिए कर रहा हूँ। ये मेमू का रेक यहाँ पर नया आया है इज्जत नगर मंडल में, जिसको ये ट्विन आल्कोज लेकर के आए हैं। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं ट्विन आल्कोज यहाँ पर लगे हुए हैं, दो डीजल इंजन लोकोमोटिव्स। जो ये नया रेक लेकर के आए हैं, ये आईसीएफ रेक पर जो आपको दिख रहा है डेमू जैसा, दरअसल ये मेमू रेक है। ऊपर पेंटोग्राफ इस पर आपको दिख रहा होगा। ये भोजीपुरा जंक्शन है जहाँ पर ये रेक, कल का ये वीडियो है रविवार का, और यहाँ पर ऊपर इसके आपको दिख रहा होगा पेंटोग्राफ बना हुआ है। हम आपको नज़दीक से भी दिखाने की कोशिश करते हैं जूम करके। ये जो रेक आप सामने देख रहे हैं ये मेमू रेक है, ऊपर पेंटोग्राफ इस पे लगा हुआ है। और जो डेमो रेक यहाँ पर चल रहे हैं उनको भी कन्वर्ट किया जाएगा मेमू रेक में, क्योंकि ऊपर अब पच्चीस हज़ार वोल्ट का करंट यहाँ पर दौड़ रहा है। तो अब इलेक्ट्रीफाइड रूट हो गया है सारा, और इस पर मेमू रेलगाड़ियाँ ही चलेंगी भविष्य में। डीजल से चलने वाली जो डेमू हमारी रेक्स है, ये जो ट्रेन्स हैं सेट, ये हटाए जाएंगे और इनको कन्वर्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर ये जो ट्विन आल्कोज लेकर के रेक आया है नया, ये मेमू का रेक है और ये बरेली सिटी से शायद पीलीभीत वाले रूट पर ही, टनकपुर वाला जो हमारा सेक्शन है इस पर चलेगा। ये चमचमाता हुआ रेक आप देख सकते हैं मेमू का खड़ा हुआ है भोजीपुरा जंक्शन पर। तो ये मेमू का रेक है यहाँ पर, इसलिए छोटा सा वीडियो फिर से ये हम अलग से आपको लेकर के आए हैं ताकि कन्फ्यूजन ना रहे। वहाँ पर भी मैंने डिस्क्रिप्शन में अपनी जो त्रुटि थी उसको सुधार लिया, उस पर लिख दिया है, वहाँ डिस्क्रिप्शन में आप पढ़ सकते हैं जब भोजीपुरा का हमने वीडियो अभी किया है। लेकिन यहाँ पर हम फिर से आपको ये चीज़ दिखा रहे हैं कि ये मेमू का रेक है जो भोजीपुरा जंक्शन पर यहाँ खड़ा हुआ है। तो देखना होगा कि अब इसका संचालन कब से करता है इज्जत नगर मंडल। तो ये था छोटा सा अपडेट आपके लिए।